अनुरुद आपनारा आपनादेर पदाईतो पालोन करून आपनादेर विशेयाश अनुरुद के उत्तेजितो हबेंदा आपनादेर शांती स्रिम्खाला बजाय दापून करो जुडे आपनादेर काछे अनुरुद करजी आपनानार के उत्तेजितो हबेंदा तो एक बड़े आपना ड़ा अपना देर जाए गाई बुशे परून आमडा पुधान मंत्री के सागतो जानालाम एबादेर आपना देर माँचे बगत बड़ागबेन बालूर घाट लोक सबा केंद्रेल पार्थी तथा बिजेब्बी राज्यो सबापती मानोनियो डक्तर सुकान्त मोजुमदार महासाई भारात माताकी आजके मुक्खो मंत्री जलपाई गुरी तेस्षे बालूर घार तेके जलपाई गुरी ओपती आवाचावाचाई भारत माताकी भारत माताकी मोहांदेशेर मोहांदेता नरंदमोदी जपी नडड़ा भारत माताकी बंदगान आजके आमरा आमादेर माजे सुदु भारत बर्षेर नए बिशेर सब्तेके जनप्रियो नेता भारत बर्षेर नबो भारतेर भोगिरत एक दिके यामन भोगिरत माँ गंगाके एई मर्तो लोके नेचिलेन आर आमादेर माननियो प्रधान मंत्री तिरी राम चंद के अज़त धाय फिरिये नियस्षेन शेय भोगिरत नरंदमोदीके आमरा आमादेर माजे पेहची आजके माननियो प्रधान मंत्री आपना जानेन हईतो जे नबो रात्ती रुपास करें उनी नदीन धरे जल्प छाला किच्चु घान्ना आजके छेय अवस्ताई माननियो प्रधान मंत्री नबो रात्ती रुपास करे उपवास करे आमादेर माजे उपोस्ती थे चेन आमादेर बालुर घार लोक्सा भाकेंदेर लोकेदेर साते कधाव लाज जन्न द्याखा कराज जन्न बोंदुगन आगामी शाब्लीस तरीके भर्ट माननीय प्रोधान मुन्ती मूल भक्ता आमी भक्ता नोई आमी बार बार आप्रदे समने एशेची आमादेर मंचे अनेक विशिष्ट्र जन आमादे साथे जेलासवाबती सरुप चोधुरी तेके सुडु करे बिरायोक अशक लाहिरी तेके सुडु करे सोत्तेन लाहि तेके सुडु करे माभुजा खातुन तेके शुड़ु करे, सुबेंदु सरकार तेके शुड़ु करे, देवस्त्रिदी, पुर्णी माधी, सोभी दादी, विनाई बर्मन तेके शुड़ु करे, आमादे संकत चक्रवत्ती, ओभिशेक सिंगानिया, आमादे गोवतम राय, बापी, सरकार, समग नेत्तित्तो आमाले जोयनतो प्रामानीक तेके सुडू करे नांटुदा तेके सुडू करे प्रलव चोदुरी तेके शुडू करे बरो लीस्ट आचे सबार नामवला शुजग नहीं आमार काचे शेरो खमाचे यह निच्ची आपनाधेर काचे कितु बंदुगान पाज बचोर आपनाणा सुजग दिये चिलें उनिस्थेके चोब्वीश तार मद्दे दुबचर कोबीटे नस्टो हे चे तार मद्दे आपनाणाजे दाइत्तो दिये चेन शेह दाइत्तो आमरा गोटा बालूर घाट लक्षबादे पालन करे देखिये ची पाच कोटी टाका दिये बुथे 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 सोलाल लाइट लागानर ब्यावस्ता एई जेला ते शुकांत मोजुमदार आपनादे शांग्षत करे चे आपना दासे पुरुषकार पे विशेज घटो ना घटलो गतोकाल एई पीछिये परा जेला एस्पिरेशानाल डिस्टिक तार हेटकौाटर बालूरुघार तेके पूझिक जिक कोत्ते दिल्ली पज्जन्तो ट्रेन नरेंद्नमोदी आमादे जन्लो पठालेन नरेंद्नमोदी आशारागे तार सेवा आमा भुटेर पर बंदो है याबे विपलब बभु के बोली भिपलब बभु भुटेर पर जेदिन आमी आपनी एई प्रिदिवीते धाकबो ना राजदीती धाकबो ना बये शोय याबे शेई शमयो बालुरुघार तता दोख्खिन्दिनाथ पूर जेला थेके दिल्ली रेट चलबे चल बे श冷 बे चल बे येवन्घ दिल्ली ते बालुब। घटेर नामुच्चाडितल हभे मन्दोगन आजके बालुब। घटेर मदोर्पम debatesे कि क्रांतिक। स्टेशं के मालोनियो प्रोधान्मोंत्री उम्रीद भारो स्टेशं करे शे नीसम Mêmeना और आपना सुन्द अब आखोए जाबेन आमी मानो नियो प्रधान मंत्री स्दे द्याखा कोरे बोले छिलाम। एकने मेडिकाल कलेज नहीं मनुष्ठीकिस्षार सुजोग पाईना आमी बोले छिलाम जापनार पी एम रिलीफ फांट तेका आमा दे रेक्टो बेशी कोरे देवेन। मानो नियो प्रधान मंत्री एई पाज बचरे दूसो बहान्नो जन रुगीर जन्नो छकोटी प्वाइताल लिस्ट लख़टा का मने रागबेन। दूशो बहान्नो जोन पेशेंटेज जन्नो छो कोटी पोईताल लिस्ट लोखोटाका माननियो प्रधान मोंती पीम रिलीप पांट तके देयार बावस्ता कोड़ेचे। कद गोरीब मालुस्थी किस्षा पेचे, शुस्त है चे माननियो प्रधान मोंती जन्नो। हिली बालुरुघाट, रेल प्रकल्पेर जन्नो, पास्षो, कोटी टाकार बेशी टाका माननियो प्रधान मोंती दिये छेन। आजके शेई प्रधान मोंती के आमरा आमाते स्वामने पेची। ताई बंदुगन मने रागबेन, एई जेला ते आमी बरो होईची। आजके माननियो प्रधान मोंती के बोलबो, जे एई जेला, एक मात्त्रो जेला याखन उत्तल बंगेर, जेकेर एक्टा मेडिकाल कोलेज नहीं। विश्व व्युद्ध लाई घोचना होएचे, तार बिल्लिंग तोईरी होईनी, अपदात्तो तिनमुल कंग्रेसें नेतारा, एक्टा यीट पोज्जंत गात्ते पारेनी, शेई अपदात्तो तिनमुल कंग्रेस के, एक्टियो भोड दे बेनना, भोड दिले, आमादे छे आई ना निये सुदु बोलबो, जे एकेने आमार जन्मो बेरे ओठा, पोती मुहुत्ते जिवने सेष निश्चास पर्जन्तो, एई जेला तथा बालुर घार लक्षबार जन्नो, सेष रक्त बिन्दु पर्जन्तो जुदि लराई कर्त होई, एई जेला के दिल्ली इर्भ के चेनात हाई, शुकान तो मुझुम्दार पिच्पा हवे ना, लराई निये सामने एगिए जाबो, एई कथा बोले, आपना दे सकल के प्रणाम नमस्कार, बांगला नव वर्षे सुबेच्चा जालाई, एबं जानिये, माननियो प्रधान मंत्री, विशे रैक्नम्म नेत ताके आहवान कर्छी, तार बक्तफबो, आमदे सकले सम्ने दाकार जुर्णो, नमस्कार, एमान आजेन भालुर गारबासी आपना देर शकोल के आमार विनम्रो पुणाम स्रद्याओ भालो भाशा नवरात्र के पावन आउसर पर बालूर गाड की इस धर्ती से मैं सबसे पहरे माता बोला काली को प्रणाम करता हूँ आज महा अस्टमी का पर्व है और कल पुरी स्रद्धा और भक्ति के साथ राम नौमी की शोभायात्राई निकलेगी मैं आपको और मंगाल के मेरे सभी भायो बहनों इस अउसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज बालूर गाड का ये जन समों जन जन का ये उत्सा और मैं बाहर देख रहा था हेलिकोप्टर से उतरते समयें चारों तरब लोग ही लोग है ये उत्सा और हमारी माताओ बहनों का ये आशिरवाद ये बता रहा है कि बंगाल में जीत विकास की होगी आज पूरा बंगाल कह रहा है चार जून चार शोपाद चार जून चार जून आबार एक बार आबार एक बार आबार एक बार साथियों अभी दो दिन पहले पोईला वैशा के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र देश के सामने रखा है बीजेपी के संकल्प पत्र में मोदी ने अगले पांच वरसों की गारंटी दी है हम गरीबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाएंगे ये मोदी की गारंटी है हम मुक्त बिजली के लिए कम दाम पर सोलर पैनल देंगे और बिजली बिल जीरो कर देंगे ये मोदी की गारंटी है बीजेपी सरकार आने वाले पूरे पांच वरस मुक्त राशन देती रहेगी ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे सत्तर वरसे अधिक हर बुजूर को आयुष्मान भारत योजना के तहर मुप्त इलाज मिलेगा बंगाल में हमारी बेटियों का साबर्त बढ़ाने के लिए उन्हें IT, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसे सेक्टर्स की ट्रेनिंग दी जाएगी मकान, पानी, बिजली, सिलंडर जैसी सुविदाएं देश के हर गरीब तक पहुँचाई जाएगी भाई और बेनों, इन सभी फैसलों से बंगाल के गरीब, दलीत, आदिवासी और महिलाओं का कल्यान होगा इसलिए जब से मोदी का एक गारंटी कार्ड आया है टीमसी के लोग डबल बॉक लाये हुए है इने लगता है कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की योजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुँचने से रोक रहे थे गरीबों को पियम आवात नहीं मिलने दे रहे थे हर गर जल का जो मिशन है उसको गाउं तक नहीं जाने दे रहे थे केंद्र मनरेगा का पैसा बेचती थी ये रोक कर बैठ जाते थे अब इन्हें लग रहा है अब तो मोदी ने हर गरीब तक योजनाओं पहुचाने की गारंटी दी है अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाब मिल जाएगा गरीब आगे बढ़ जाएगा तो टीमसी की दुकान ही बंद हो जाएगी और इसलिए ये लोग जूट और अफ़ा पहलाने पर उत्तर आए है लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है मोदीर गारंटी हो लो गारंटी पुर्ण होवार गारंटी साथियों हमारे बंगाल ने बालूर गाट ने देश को कितना कुछ दिया है यहां के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है बांगला देश युद्ध में युवा चुरका मुर्मु के बलिदानों को कौन भूल सकता है आज बीजेपी यहां आदिवासियों दलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है यह बीजेपी सरकारी है जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जन जातिय गवरव दिवस मनाने की शुरुबात की हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एक लव्य आवासिय विद्याले खोले है और यह बीजेपी है जितने द्रवपदी मुर्मुजी को देश को पहली महिला आदिवासी राष्ठपती बनाया है दलितों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साब आमबेड कर से जुड़े पंचतिर्थों का विकास कर रही है लेकिन भाईव बेनों दूसरी और टीमसी जैसी पार्टी है जो दलित आदिवासी महिलाओं को अपना बंधग बना कर रखना चाहते हैं इसी बालूरगाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को जोइन किया था तो टीमसी के गुंडे वहाँ आधम के थे टीमसी के लोगों ने उन महिलाओं को घुटनों के बल बैटा कर माफी मांगने को मजबूर किया टीमसी को लगता है कि दलीद आदिवासी गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साब आमबेड करके लोगतंत्र में दलीद वन्चीद आदिवासी टीमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे आदिवासी महिलाओं को गुटनों पर बैठाने वाली टीमसी ये पूरी की पूरी टीमसी जन्द ही गुटनों पर आजाएगी साथियों लेप्ट और टीमसी की सरकारों ने बालूरगाड जैसे सीमावर्ति छेत्र जहां दलीद आदिवासी जादा है उन्हें जान बुचकर विकास से बन्चित रखा यहां इनों ने जीवन के लिए जरूरी सुविदाए नहीं पहुंचने दी इलाज के लिए अच्छे अस्पताल नहीं खुलने दिए रोजगार के अउसर नहीं पैदा होने दिए यहां के युवाओं को बड़ी संख्या में गड़ छोड़ कर जाना पड़ता है लेकिन बीते दस वर्सों में टीमसी के तमाम विरोत के बावजूत बीजेपी ने बालुरगार्ट और बंगाल के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है बाजपा बालुरगार्ट स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन के रुपे विक्षिक कर रही है अभी जनवरी में बाजपा एंडिय सरकार ने यहां से सियांजा को जोड़ने के लिए एक नई ट्रेन शुरू की है बटिंडा से मांदा तक चल रही ट्रेन को भी बालुरगार्ट से जोड़ दिया गया है केंद्र सरकार ने बालुरगार्ट एरपोर्ट के लिए भी बहुत प्रयास किया है लेकिन यहां की टीमसी सरकार की नियत ही नहीं है कि यहां एरपोर्ट बने भाई और बैनों टीमसी के लाख भिरोद के बावजोद अगले पांच वर्षों में भाजपा सरकार बंगाल और बालुरगार्ट के विकास के लिए हर प्रयास करेगी यह मोदी की गारंटी है बंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों और अच्छे हाइवेज का राब इस पूरे क्षेत्रों को मिलेगा क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरा संकल्प है आपनार सपनों आमार संकल्प हो और भाईयों बेनों मैं आपको वादा करता हूँ आपके सपनों को पूरा कंडे के लिए मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और लिख लिजिए 24 by 7 24 by 7 और 2047 ये मोदी आपके लिए है साथियों दिनाजपुर्ग शेत्र के पिछले पन का बड़ा कारा यहां के किसानों और कारीगरों की उपेक्षा भी है गंगा रामपुर का हैंडलूम तांक यहां के कला कारोदवारा बनाई गई लकड़ी की प्रतिमाओं की तारीफ हर जगव होती है यहां के किसान तो जूट उगाते हैं उससे देश की जरुदत पूरी होती है इतने दस्वकों बार ये भाजपा सरकार है जिसने जूट किसानों और कला कारों की चिंता की है भाजपाने अठारा पारमपारिक व्यवसायों जैसे कुमार, लोहार, तोकरी बनाने वाले, चताई बनाने वाले ऐसे कारीगरों और हस्त सिल्पियों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना शुरू की है इस पर तेरा हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं ताकि उनकी प्रतिभा को पहचान मिले, उनका काम बड़े, उनकी आय बड़े हमारी ही सरकार ने बैम्बू को गास की स्रेणी में डाला था ताकि उससे आज जी विकाच चलाने वाले लोगों को बैम्बू काटने में परेशानी न हो जूट किसानों के लिए हमने पिछले दस वर्सों में जूट की MSP दो गुने से जादा बढ़ाई है हमने चीनी, अनाज, ऐसी अनेकों चीजों की पैकेजिंग के लिए जूट का उप्योग बढ़ाया है ताकि जूट की खपत बढ़े और मेरे जूट किसानों को लाब हो जूट किसानों के लिए हमने जूट आई केर योजना भी शुरू की है जिसका लाब बंगाल के तीन लाग से जादा किसानों को मिल रहा है साथ्यों बंगाल की टीमसी सरकार तोला बाजों अपरादियों और प्रस्टाचारियों का अड़्डा बन गई है बीजेपी कायर करता कि यहाँ आए दिन हत्याएं होती है बालूर गाट में कुछ वर्थ पहले हमारे बुद्ध सभापती की हत्या की गई है संदेश खाली में महलाओं पर जो जुल्म हुए सोशन की जो गटनाएं सामने आई उनसे पुरा देश दहल गया है देश ने ये भी देखा कि टीमसी सरकार किस तरह संदेश खाली के अपराजी को आखिर तक बचाने में लगी रही साथियों टीमसी बंगाल में प्रस्टाचार कर भी खुला खेल खेल रही है सरकारी ठेके टीमसी के गुंडों का बिजनेस बन गए है यहां तक की प्राइमरी सिक्षोकों की बर्दी तक में गोटाले हो रहे सरकार में मंत्रियों के ठेकानों पर रेड होती हैं तो करोड़ों रुपिया कैस बरामद होता है एजनसियां जब प्रस्टाचारियों पर कारवाई के लिए जाती हैं तो उन पर हमले करवाए जाते हैं भाई और बैनों टीमसी ने एक तरह से बंगाल को अवेद गुस पेठियों और अपराधियों को लीज़ पर दे दिया है इसलिए बंगाल सरकार गुस पेठियों को समरक्षन देती हैं और कानूनी सरणार्थियों को नागरिक्ता देने वाले CAA कानून का विरोध करती है आपको इनकी अफ़ाओं में नहीं आना है ये अपने प्रस्टाचार और अपराधों को छिपाने के लिए जूट का सहारा ले रहे है TMC को इनके पापों की सजा कमल का बटन दबा कर देनी है साथियों आने वाली 26 अपरिल को बंगाल के भविश के लिए बड़ा आउसर है बालूर गाड से आपके सामसत और बीजेवी प्रत्यासी बाई सुकान मजमूदार जी ने पिछले पांच बरसों मैं यहां के विकास के लिए दिन रात मेहनत की है आपको इस बार इन्हें रिकॉर्ड वटों से जीत वाना है आपको मैं एक जिम्मेदारी और दे रहा हूँ आपको पस्चिम मंगाल के गर गर तक मोदी का प्रणाम पहुचाना है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद केमन आजेन बालुरगाड बाशी आपना देर शकोल के आमार विनम्रो प्रणाम स्रध्याओ भालो भाशा नवरात्र के पावन आउसर पर बालुरगाड की इस धर्ती से मैं सबसे पहले माता बोला काली को प्रणाम करता हूँ आज महा अस्टमी का परव है और कल स्रध्धा और भक्ति के साथ राम नौमी की शोभाय आत्राए निकलेगी मैं आपको और मंगाल के मेरे सभी भाईयो बहनों को इस आउसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज बालुरगाड का ये जन समो जन जन का ये उत्सा और मैं बहार देख रहा था हेलिकॉप्टर से उतरते समय चारों तरब लोग ही लोग है ये उत्सा और हमारी माताओ बहनों का ये आशिदवाद ये बता रहा है कि बंगाल में जीत विकास की होगी आज पूरा बंगाल कह रहा है चार जून चार शोपार चार जून चार जून चार जून आबार एक बार आबार एक बार आबार एक बार साथियों अभी दो दिन पहले पोईला वैशा के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र देश के सामने रखा है बीजेपी के संकल्प पत्र में मोदी ने अगले पांच वर्सों की गारंटी दी है हम गरीबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाएंगे ये मोदी की गारंटी है हम मुप्त बिजली के लिए कम दाम पर सोलर पैनल देंगे और बिजली बिल जीरो कर देंगे ये मोदी की गारंटी है बीजेपी सरकार आने वाले पूरे पांच वर्स मुप्त राशन देती रहेगी ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे सत्तर वर्स से अधिक हर बुजूर को आयुष्मान भारत योजना के तहत मुप्त इलाज मिलेगा बंगाल में हमारी बेटियों का साबर्त बढ़ाने के लिए उन्हें आईटी सिख्षा स्वास्थ रिटेल और टुरिजम जैसे सेक्टर्स की ट्रेनिंग दी जाएगी मकान पानी बिजली सिलंडर जैसी सुविदाएं देश के हर गरीब तक पहुँचाई जाएगी भाई और बेनों इन सभी फैसलों से मंगाल के गरीब दलीत आदिवासी और महिलाओं का कल्यान होगा इसलिए जब से मोदी का एक गरंटी काड़ आया है टी एमसी के लोग डबल बॉक लाए हुए है इन्हें लगता है कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की योजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुँचने से रोक रहे थे गरीबों को पी एम आवात नहीं मिलने दे रहे थे हर गर जल का जो मिशन है उसको गाउं तक नहीं जाने दे रहे थे केंद्र मनरेगा का पैसा बेचती थी ये रोक कर बैठ जाते थे अब इन्हें लग रहा है अब तो मोदी ने हर गरीब तक योजना ये पहुँचाने की गारंटी दी है अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाब मिल जाएगा गरीब आगे बढ़ जाएगा तो टी-म-सी की दुकान ही बंद हो जाएगी अब इसलिए ये लोग जूट और अफ़ा फैलाने पर उतर आए है लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है मोदीर गारंटी हो लो गारंटी पुर्ण होवार गारंटी साथियों हमारे बंगाल ने बालूर गाट ने देश को कितना कुछ दिया है यहां के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है बांगला देश युद्ध में युवा चुरका मुर्मु के बलिदानों को कौन भूल सकता है आज बीजेपी यहां आदिवासियों बलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है यह बीजेपी सरकारी है जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जन जातिय गवराव दिवस मनाने की शुरुबात की हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एक लव्य आवासिय विद्याले खोले है और यह बीजेपी है जितने द्रवपदी मुर्मुजी को देश को पहली महिला आदिवासी राष्ठपती बनाया है दलितों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साब आमबेड कर से जुड़े पंचतिर्थों का विकास कर रही है लेकिन भाईव बेनों दूसरी और टीमसी जैसी पार्टी है जो दलित आदिवासी महिलाओं को अपना बंधग बनाकर रखना चाहते हैं इसी बालूरगाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को जोइन किया था तो टीमसी के गुंडे वहां आधम के थे टीमसी के लोगों ने उन महिलाओं को गुटनों के बल बैटा कर माफी मांगने को मजबूर किया टीमसी को लगता है कि दलीत आदिवासी गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साब आमबेड करके लोगतंत्र में दलीत वन्चीत आदिवासी टीमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे आदिवासी महिलाओं को गुटनों पर बैठाने वाली टीमसी ये पूरी की पूरी टीमसी जल्द ही गुटनों पर आ जाएगी साथियों लेप्ट और टीमसी की सरकारों ने बालूरगाड जैसे सीमावर्तिक छेत्र जहां दलीत आदिवासी जादा है उन्हें जान बुचकर विकास से बंचित रखा यहां इनों ने जीवन के लिए जरूरी सुविदाए नहीं पहुंचने दी इलाज के लिए अच्छे अस्पताल नहीं खुलने दिए रोजगार के अउसर नहीं पैदा होने दिए यहां के युवाओं को बड़ी संख्या में गड़ छोड़ कर जाना पड़ता है लेकिन बीते दस वरसों में टीमसी के तमाम विरोत के बावजूत बीजेपी ने बालुरगार्ट और बंगाल के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है भाजपा बालुरगार्ट स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन के रुपे विक्षित कर रही है अभी जनवरी में बाजपा NDA सरकार ने यहां से सियांजा को जोड़ने के लिए एक नई ट्रेन शुरू की है बटिंडा से मांजा तक चल रही ट्रेन को भी बालुरगार्ट से जोड़ दिया गया है केंद्र सरकार ने बालूर गाड एरपोर्ट के लिए भी बहुत प्रयास किया है लेकिन यहां की टीमसी सरकार की नियत ही नहीं है कि यहां एरपोर्ट बने भाविय और बेनों टीमसी के लाख भिरोद के बावजोद अगले पाँच वर्षों में बाजपा सरकार बंगाल और बालूर गाड के विकास के लिए हर प्रयास करेगी यह मोदी की गारंटी है वंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों और अच्छे हाइवेज का लाब इस पूरे ख्षेत्र को मिलेगा क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरा संकल्प है आपनार सपनों आमार संकल्प हो और भाईयों बेनों मैं आपको वादा करता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और लिख लिजिए 24 by 7 24 by 7 और 2047 ये मोदी आपके लिए है साथियों दिनाजपुर्ख शेत्र के पिछले पन का बड़ा कारण यहां के किसानों और कारीगरों की उपेक्षा भी है गंगा रामपुर का हैंडलूम तांत यहां के कला कारोधवारा बनाई गई लकड़ी की प्रतिमाओं की तारीफ हर जगव होती है यहां के किसान तो जूट उगाते हैं उससे देश की जरुदत पूरी होती है इतने दस्वकों बार ये भाजपा सरकार है जिसने जूट किसानों और कला कारों की चिंता की है बाजपाने अठारा पारमपारिक व्योसायों जैसे कुमार, लोहार, तोकरी बनाने वाले, चताई बनाने वाले ऐसे कारीगरों और हस्त सिल्पियों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना शुरू की है इस पर तेरा हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं ताकि उनकी प्रतिभा को पहचान मिले, उनका काम बड़े, उनकी आए बड़े हमारी ही सरकार ने बेंबू को गास की स्रेणी में डाला था ताकि उससे आज जीविका चलाने वाले लोगों को बेंबू काटने में परेशानी न हो जूट किसानों के लिए हमने पिछले दस वर्सों में जूट की MSP दो गुने से जादा बढ़ाई है हमने चीनी, अनाज, ऐसी अनेकों चीजों की पैकेजिंग के लिए जूट का उप्योग बढ़ाया है ताकि जूट की खपत बढ़े और मेरे जूट किसानों को लाब हो जूट किसानों के लिए हमने जूट आई केर योजना भी शुरू की है जिसका लाब बंगाल के तीन लाज से जादा किसानों को मिल रहा है साथियों, बंगाल की टी-म-सी सरकार, तोला बाजों, अपरादियों और ब्रस्टाचारियों का अड़्डा बन गई है बीजेपी कायर करता कि यहाँ आए दिन हत्याएं होती है बालूर गाट में कुछ वर्थ पहले हमारे बुद्ध सभापती की हत्या की गई है संदेश खाली में महला उपर जो जुल्म हुए सोशन की जो गटनाएं सामने आई उनसे पुरा देश दहल गया है देश ने ये भी देखा कि टीएमसी सरकार किस तरह संदेश खाली के अपराजी को आखिर तक बचाने में लगी रही साथियों टीएमसी बंगाल में प्रस्टाचार कर भी खुला खेल खेल रही है सरकारी ठेके टीएमसी के गुंडों का बिजनेस बन गए है यहां तक की प्राइमरी सिच्चो को की बर्दी तक में गोटाले हो रहे सरकार में मंत्रियों के ठेकानों पर रेड होती हैं तो करोड़ों रुपिया कैस बरामद होता है एजनसियां जब प्रस्टाचारियों पर कारवाई के लिए जाती हैं तो उन पर हमले करवाए जाते हैं भाई और बैनों टीमसी ने एक तरह से बंगाल को अवेद गुस पेठियों और अपरादियों को लीज़ पर दे दिया है इसलिए बंगाल सरकार गुस पेठियों को समरक्षन देती हैं और कानूनी सरनार्थियों को नाग रिक्ता देने वाले CAA कानून का विरोध करती है आपको इनकी अफ़ाओं में नहीं आना है ये अपने प्रस्टाचार और अपरादों को छिपाने के लिए जूट का सहारा ले रहे है TMC को इनके पापों की सजा कमल का बटन दबा कर देनी है साथियों आने वाली 26 अपरिल को बंगाल के भविश के लिए बड़ा आउसर है बालूर गाड से आपके सामसत और बीजेबी प्रत्यासी बाई सुकान मजमूदार जी ने पिछले पांच बरसों मैं यहां के विकास के लिए दिन रात मेहनत की है आपको इस बार इन्हें रिकॉर्ड वटों से जीतवाना है आपको मैं एक जिम्मेदारी और दे रहा हूँ आपको पस्चिम मंगाल के गर गर तक मोदी का प्रणाम पहुचाना है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत मार केमन आजेन बालुरगाड बाशी आपना देर शकल के आमार विनम्म्रो प्रणाम श्रद्याव भालो बाशा नवरात्र के पावन आउसर पर बालुरगाड की इस धर्ती से मैं सबसे पहले माता बोला काली को प्रणाम करता हूँ आज महा अस्टमी का परव है और कल पूरा देश राम नौमी मनाने जा रहा है और ये बार ये राम नौमी भी खास और कल पूरी स्रद्धा और भक्ति के साथ राम नौमी की शोभाय आत्राएं निकलेगी मैं आपको और मंगाल के मेरे सभी भाईयो बहनों को इस अवसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज बालूर गाड का ये जन समो जन जन का ये उत्सा और मैं बहार देख रहा था हेलिकॉप्टर से उतरते समय चारों तरब लोग ही लोग है ये उत्सा और हमारी माताओं बहनों का ये आशिदवाद ये बता रहा है कि बंगाल में जीत विकास की होगी आज पूरा बंगाल कह रहा है चार जून चार सोपार चार जून आबार एक बार आबार एक बार साथियों अभी दो दिन पहले पोईला वैशा के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र देश के सामने रखा है बीजेपी के संकल्प पत्र में मोदी ने अगले पांच वरसों की गारंटी दी है हम गरीबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाएंगे ये मोदी की गारंटी है हम मुप्त बिजली के लिए कम दाम पर सोलर पैनल देंगे और बिजली बिल जीरो कर देंगे ये मोदी की गारंटी है बीजेपी सरकार आने वाले पूरे पांच वरस मुप्त राशन देती रहेगी ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे सत्तर वरसे अधिक हर बुजूर को आयुष्मान भारत योजना के तहट मुप्त इलाज मिलेगा बंगाल में हमारी बेटियों का सामर्त बढ़ाने के लिए उन्हें IT, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसे सेक्टर्स की ट्रेनिंग दी जाएगी मकान, पानी, बिजली, सिलंडर जैसी सुविदाएं देश के हर गरीब तर पहुंचाई जाएगी भाई और बेनों, इन सभी फैंसलों से मंगाल के गरीब, दलीट, आदिवासी और महिलाओं का कल्यान होगा इसलिए जब से मोदी का एक गारंटी काड़ आया है टी-एमसी के लोग डबल बॉक लाए हुए है इन्हें लगता है कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की योजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुँचने से रोक रहे थे गरीबों को पी-एम आवात नहीं मिलने दे रहे थे हर गर जल का जो मिशन है उसको गाउं तक नहीं जाने दे रहे थे केंद्र मनरेगा का पैसा बेचती थी ये रोक कर बैठ जाते थे अब इन्हें लग रहा है अब तो मोदी ने हर गरीब तक योजनाओं पहुचाने की गारंटी दी है अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाब मिल जाएगा गरीब आगे बढ़ जाएगा तो टीमसी की दुकान ही बंद हो जाएगी और इसलिए ये लोग जूट और अफ़ा फैलाने पर उतर आये हैं लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है मोदीर गारंटी हो लो गारंटी पूर्ण होवार गारंटी साथियों हमारे बंगाल ने बालुरगाट ने देश को कितना कुछ दिया है यहां के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है बांगला देश युद में युवा चुरका मुर्मु के बलिदानों को कौन भूल सकता है आज बीजेपी यहां आदिवासियों बलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है यह बीजेपी सरकारी है जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जन जातिय गवरव दिवस मनाने की शुरुवात की हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एक लव्य आवासिय विद्याले खोले है और यह बीजेपी है जिसने द्रवपदी मुर्मु जी को देश को पहली महिला आदिवासी राश्पती बनाया है दलीतों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साब आमबेड कर से जुड़े पंचतिर्थों का विकास कर रही है लेकिन भाई औ बेनों दूसरी और टीमसी जैसी पार्टी है जो दलीत आदिवासी महिलाओं को अपना बंधग बना कर रखना चाहते हैं इसी बालूर गाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को जोइन किया था तो टीमसी के गुंडे वहाँ आधम के थे टीमसी के लोगों ने उन महिलाओं को घुटनों के बल बैटा कर माफी माँगने को मजबूर किया टीमसी को लगता है कि दलीद आदिवासी गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साब आमबेड करके लोगतंत्र में दलीद वन्चीद आदिवासी टीमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे आदिवासी महिलाओं को गुटनों पर बैठाने वाली टीमसी ये पूरी की पूरी टीमसी जल्द ही गुटनों पर आ जाएगी साथियों लेप्ट और टीमसी की सरकारों ने बालूरगाड जैसे सीमावर्ति छेत्र जहाँ दलीद आदिवासी जादा है उन्हें जान बुचकर विकास से बंचित रखा यहां इन्हों ने जीवन के लिए जरूरी सुविदाए नहीं पहुंचने दी इलाज के लिए अच्छे अस्पताल नहीं खुलने दिए रोजगार के अउसर नहीं पैदा होने दिए यहां के युवाओं को बड़ी संख्या में गड़ छोड़ कर जाना पड़ता है लेकिन बीते दस वरसों में टीमसी के तमाम विरोत के बावजूत बीजेपी ने बालुरगार्ट और बंगाल के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है भाजपा बालुरगार्ट स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन के रुपे विक्षित कर रही है अभी जन्वरी में बाजपा NDA सरकार ने यहां से सियानजा को जोडने के लिए एक नई ट्रेन शुरू की है बटिंडा से मांदा तक चल रही ट्रेन को भी बालुरगार्ट से जोड दिया गया है केंद्र सरकार ने बालूर गाट एरपोर्ट के लिए भी बहुत प्रयास किया है लेकिन यहां की टीमसी सरकार की नियत ही नहीं है कि यहां एरपोर्ट बने भावियो और बेनों टीमसी के लाख भिरोद के बावजोद अगले पाँच वर्षों में बाजपास सरकार बंगाल और बालूर गाट के विकास के लिए हर प्रयास करेगी यह मोदी की गारंटी है वंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों और अच्छे हाइवेज का राप इस पूरे ख्षेत्र को मिलेगा क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरा संकल्प है आपनार सपनों आमार संकल्पों और भाईयो बेनों मैं आपको वादा करता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और लिख लिजिए ट्वेंटी फोर बाई सेवन ट्वेंटी फोर बाई सेवन और ट्वेंटी फोर्टी सेवन ये मोदी आपके लिए है साथियों दिनाज पुर्ख शेत्र के पिछले पन का बड़ा कारण यहां के किसानों और कारीगरों की उपेक्षा भी है गंगा रामपूर का हैंडलूम तांत यहां के कला कारोद्वारा बनाई गई लकड़ी की प्रतिमाओं की तारीफ हर जगव होती है यहां के किसान तो जूट उगाते हैं उससे देश की जरुदत पूरी होती है इतने दस्व को बार यह भाजपा सरकार है जिसने जूट किसानों और कला कारों की चिंता की है बाजपाने अठारा पारंपारिक ब्यवसायों जैसे कुमार, लोहार, तोकरी बनाने वाले, चताई बनाने वाले ऐसे कारीगरों और हस्त सिल्पियों के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना शुरू की है इस पर तेरा हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे है ताकि उनकी प्रतिभा को पहचान मिले उनका काम बड़े, उनकी आय बड़े हमारी ही सरकार ने बेंबू को गास की स्रेणी में डाला था ताकि उससे आज जी विकाच चलाने वाले लोगों को बेंबू काटने में परेशानी न हो जूट किसानों के लिए हमने पिछले दस वरसों में जूट की MSP दो गुने से जादा बड़ाई है हमने चीनी, अनाज ऐसी अनेकों चीजों की पैकेजिंग के लिए जूट का उप्योग बढ़ाया है ताकि जूट की खपत बड़े और मेरे जूट किसानों को लाब हो जूट किसानों के लिए हमने जूट I Care योजना भी शुरू की है जिसका लाब बंगाल के तीन लाज से जादा किसानों को मिल रहा है साथियों, बंगाल की T.M.C. सरकार तोला बाजों, अपराजियों और ब्रस्टाचारियों का अड़्डा बन गई है बीजेपी कायर करता कि यहाँ आए दिन हत्याएं होती है बालूरगाट में कुछ वर्थ पहले हमारे बुद्ध सभापती की हत्या की गई संदेश खाली में महिलाओ पर जो जुल्म हुए सोशन की जो गट्नाएं सामने आई उनसे पुरा देश दहल गया है देश ने ये भी देखा कि टीमसी सरकार किस तरह संदेश खाली के अपराजि को आखिर तक बचाने में लगी रही साथियों टीमसी बंगाल में प्रस्टाचार कर भी खुला खेल खेल रही है सरकारी ठेके टीमसी के गुंडों का बिजनेश बन गए है यहां तक की प्राइमरी सिक्षोकों की भरती तक में गोटाले हो रहे हैं सरकार में मंत्रियों के ठेकानों पर रेड होती हैं तो करोड़ों रुपिया कैस बरामद होता है एजन्सिया जब ब्रस्टाचारियों पर कारवाई के लिए जाती हैं तो उन पर हमले करवाए जाते हैं भाई और बैनों टीमसी ने एक तरह से बंगाल को अवेद गुस पेठियों और अपरादियों को लीज़ पर दे दिया है इसलिए बंगाल सरकार गुस पेठियों को समरक्षन देती हैं और कानूनी सरनार्थियों को नाग रिक्ता देने वाले CAA कानून का विरोध करती है आपको इनकी अफ़ाओं में नहीं आना है ये अपने ब्रस्टाचार और अपरादों को छिपाने के लिए जूट का सहारा ले रहे है TMC को इनके पापों की सजा कमल का बटन दबा कर देनी है साथियों आने वाली 26 अपरिल को बंगाल के भविश के लिए बड़ा आउसर है बालूर गाड से आपके सामसत और बीजेबी प्रत्यासी बाई सुकान मजबुदार जी ने पिछले पांच बरसों मैं यहां के विकास के लिए दिन रात मेहनत की है आपको इस बार इन्हें रिकॉर्ड वटों से जीतवाना है आपको मैं एक जिम्मेदारी और दे रहा हूँ आपको पस्चिम मंगाल के गर गर तक मोदी का प्रणाम पहुचाना है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत मार केमन आजेन बालुरगाड बाशी आपना देर शकोल के आमार विनम्रो प्रणाम स्रद्याओ भालो भाशा नवरात्र के पावन आउसर पर बालुरगाड की इस धर्ती से मैं सबसे पहले माता बोला काली को प्रणाम करता हूँ आज महा अस्टमी का परव है और कल राम नौमी की सोभाय आत्राए निकलेगी मैं आपको और मंगाल के मेरे सभी भाईयो बहनों को इस अउसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज बालुरगाड का ये जन समो जन जन का ये उत्सा और मैं बहार देख रहा था हेलिकॉप्टर से उतरते समाए चारों तरब लोग ही लोग है ये उत्सा और हमारी माताओ बेहनों का ये आशिदवाद ये बता रहा है कि बंगाल में जीत विकास की होगी आज पूरा बंगाल कह रहा है चार जून चार शोपार चार जून चार जून आबार एक बार आबार एक बार साथियों अभी दो दिन पहले पोईला वैशा के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र देश के सामने रखा है बीजेपी के संकल्प पत्र में मोदी ने अगले पाँच वर्सों की गारंटी दी है हम गरीबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाएंगे ये मोदी की गारंटी है हम मुक्त बिजली के लिए कम दाम पर सोलर पैनल देंगे और बिजली बिल जीरो कर देंगे ये मोदी की गारंटी है बीजेपी सरकार आने वाले पूरे पाँच वर्स मुप्त राशन देती रहेगी ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे सत्तर वर्स से अधिक हर बुजूर को आयुश्मान भारत योजना के तहत मुप्त इलाज मिलेगा बंगाल में हमारी बेटियों का सामर्त बढ़ाने के लिए उन्हें आईटी, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसे सेक्टर्स की ट्रेनिंग दी जाएगी मकान, पानी, बिजली, सिलंडर जैसी सुविदाएं देश के हर गरीब तर पहुंचाई जाएगी भाई और बेनों, इन सभी फैंसलों से बंगाल के गरीब, दलीत, आदिवासी और महिलाओं का कल्यान होगा इसलिए जब से मोदी का ये गारंटी काड़ आया है, टी एमसी के लोग डबल बॉक लाए हुए है इन्हें लगता है, कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की योजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुँचने से रोक रहे थे गरीबों को पिएम आवाद नहीं मिलने दे रहे थे हर गर जल का जो मिशन है उसको गाउं तक नहीं जाने दे रहे थे केंद्र मनरेगा का पैसा बेचती थी, ये रोक कर बैठ जाते थे अब इन्हें लग रहा है, अब तो मोदी ने हर गरीब तक योजनाओं पहुचाने की गारंटी दी है अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाब मिल जाएगा, गरीब आगे बढ़ जाएगा तो टी-े-म-सी की दुकान ही बंद हो जाएगी और इसलिए ये लोग जूट और अफ़ा फैलाने पर उतर आए है लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है मोदीर गारंटी हो लो, गारंटी पूर्ण होवार गारंटी साथियों, हमारे बंगाल ने, बालुर गाट ने, देश को कितना कुछ दिया है यहां के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है बांगला देश युद्ध में, युवा, चुरका मुर्मु के बलिदानों को कौन भूल सकता है आज बीजेपी यहां आदिवासियों बलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है यह बीजेपी सरकारी है, जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जन जातिय गवरव दिवस मनाने की शुरुबात की हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एक लव्य आवासिय विद्याले खोले है और यह बीजेपी है, जिसने द्रवपदी मुर्मु जी को देश को पहली महिला आदिवासी राश्पती बनाया है दलीतों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साब आमबेड कर से जुड़े पंचतिर्थों का विकास कर रही है लेकिन भाई औ बेनों दूसरी और टीमसी जैसी पार्टी है जो दलीत आदिवासी महिलाओं को अपना बंधग बना कर रखना चाहते हैं इसी बालूरगाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को जोइन किया था तो टीमसी के गुंडे वहाँ आधम के थे टीमसी के लोगों ने उन महिलाओं को घुटनों के बल बैटा कर माफी माँगने को मजबूर किया टीमसी को लगता है कि दलीद आदिवासी गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साब आमबेड करके लोगतंत्र में दलीद वन्चीद आदिवासी टीमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे आदिवासी महिलाओं को गुटनों पर बैठाने वाली टीमसी ये पूरी की पूरी टीमसी जल्द ही गुटनों पर आ जाएगी साथियों लेप्ट और टीमसी की सरकारों ने बालूरगाड जैसे सीमावर्ति छेत्र जहां दलीद आदिवासी जादा है उन्हें जान बूचकर विकास से बन्चित रखा यहां इनों ने जीवन के लिए जरूरी सुविदाए नहीं पहुंचने दी इलाज के लिए अच्छे अस्पताल नहीं खुलने दिए रोजगार के अउसर नहीं पैदा होने दिए यहां के युवाओं को बड़ी संख्या में गड़ छोड़ कर जाना पड़ता है लेकिन बीचे दस वर्सों में टीमसी के तमाम विरोत के बावजूत बीजेपी ने बालुरगार्ट और बंगाल के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है भाजपा बालुरगार्ट स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन के रुपे विशित कर रही है अभी जन्रवरी में बाजपा एंडिये सरकार ने यहां से सियांजा को जोड़ने के लिए एक नई ट्रेशन शुरू की है बटिंडा से मांजा तक चल रही ट्रेशन को भी बालुरगार्ट से जोड़ दिया गया है केंद्र सरकार ने बालूर गाट एरपोर्ट के लिए भी बहुत प्रयास किया है लेकिन यहां की टीमसी सरकार की नियत ही नहीं है कि यहां एरपोर्ट बने भावियो और बेनों टीमसी के लाख भिरोद के बावजोद अगले पाँच वर्षों में बाजपास सरकार बंगाल और बालूर गाट के विकास के लिए हर प्रयास करेगी यह मोदी की गारंटी है वंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों और अच्छे हाइवेच का राप इस पूरे ख्षेत्र को मिलेगा क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरा संकल्प है आपनार सपनों आमार संकल्प हो और भाईयो बेनों मैं आपको वादा करता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और लिख लिजिए 24 by 7 24 by 7 और 2047 ये मोदी आपके लिए है साथियों दिनाजपुर्ख शेत्र के पिछले पन का बड़ा कारण यहां के किसानों और कारीगरों की उपेक्षा भी है गंगा रामपुर का हैंडलूम तांत यहां के कला कारोद्वारा बनाई गई लकड़ी की प्रतिमाओं की तारीफ हर जगव होती है यहां के किसान तो जूट उगाते हैं उससे देश की जरुदत पूरी होती है इतने दस्वकों बार ये भाजपा सरकार है जिसने जूट किसानों और कला कारों की चिंता की है भाजपाने अठारा पारंपारिक व्यवसायों जैसे कुमार, लोहार, तोकरी बनाने वाले, चटाई बनाने वाले ऐसे कारीगरों और हस्त सिल्पियों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना शुरू की है इस पर 13,000 करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं ताकि उनकी प्रतिभा को पहचान मिले, उनका काम बड़े, उनकी आय बड़े हमारी ही सरकार ने बैंबू को गास की स्रेणी में डाला था ताकि उससे आज जी विकाच चलाने वाले लोगों को बैंबू काटने में परेशानी न हो जूट किसानों के लिए हमने पिछले दस वर्सों में जूट की MSP दो गुने से जादा बढ़ाई है हमने चीनी, अनाज, ऐसी अनेकों चीजों की पैकेजिंग के लिए जूट का उप्योग बढ़ाया है ताकि जूट की खपत बढ़े और मेरे जूट किसानों को लाब हो जूट किसानों के लिए हमने जूट आई केर योजना भी शुरू की है जिसका लाब बंगाल के तीन लाज से जादा किसानों को मिल रहा है साथ्यों बंगाल की टीमसी सरकार तोला बाजों अपरादियों और प्रस्टाचारियों का अड़्डा बन गई है बीजेपी कायर करता कि यहां आए दिन हत्याएं होती है बालूर गाट में कुछ वर्थ पहले हमारे बुद्ध सभापती की हत्या की गई संदेश खाली में महिलाओं पर जो जुल्म हुए सोशन की जो गटनाएं सामने आई उनसे पुरा देश दहल गया है देश ने ये भी देखा कि टीमसी सरकार किस तरह संदेश खाली के अपराजी को आखिर तक बचाने में लगी रही साथियों टीमसी बंगाल में प्रस्टाचार कर भी खुला खेल खेल रही है सरकारी ठेके टीमसी के गुंडों का बिजनेस बन गए है यहां तक की प्राइमरी सिच्चो को की बरती तक में गोटाले हो रहे सरकार में मंत्रियों के ठेकानों पर रेड होती है तो करोड़ों रुपिया कैस बरामद होता है एजन्सियां जब ब्रस्टाचारियों पर कारवाई के लिए जाती है तो उन पर हमले करवाए जाते हैं भाई और बैनों टीमसी ने एक तरह से बंगाल को अवेद गुषपेठियों और अपरादियों को लीज़ पर दे दिया है इसलिए बंगाल सरकार गुषपेठियों को समरक्षन देती है और कानूनी सरनार्थियों को नाग रिक्ता देने वाले CAA कानून का विरोध करती है आपको इनकी अफ़ाओं में नहीं आना है ये अपने प्रस्टाचार और अपरादों को छिपाने के लिए जूट का सहारा ले रहे है TMC को इनके पापों की सजा कमल का बटन दबा कर देनी है साथियों आने वाली 26 अपरिल को बंगाल के भविश के लिए बड़ा आउसर है बालूर गाड से आपके सामसत और बीजेबी प्रत्यासी बाई सुकान मजबूदार जी ने पिछले पांच बरसों में यहां के विकास के लिए दिन रात मेहनत की है आपको इस बार इन्हें रिकॉर्ड वटों से जीतवाना है आपको मैं एक जिम्मेदारी और दे रहा हूँ आपको पस्चिम मंगाल के गर गर तक मोदी का प्रणाम पहुचाना है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत मार केमन आथेन बालुरगाड बाशी आपना देर शकल के आमार विनम्रो प्रणाम स्रद्याओ भालो बाशा नवरात्र के पावन आउसर पर बालुरगाड की इस धर्ती से मैं सबसे पहले माता बोला काली को प्रणाम करता हूँ आज महा अस्टमी का परव है और कल मैं आपको और मंगाल के मेरे सभी भाईयो बहनों को इस अउसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज बालुरगाड का ये जन समो जन जन का ये उत्सा और मैं बाहर देख रहा था हेलिकॉप्टर से उत्तरते समय चारों तरफ लोग ही लोग है ये उत्सा और हमारी माताओ बहनों का ये आशिरवाद ये बता रहा है कि बंगाल में जीत विकास की होगी आज पूरा बंगाल कह रहा है चार जून चार सोपार चार जून चार जून चार जून आबार एक बार आबार एक बार आबार एक बार साथियों अभी दो दिन पहले पोईला वैशा के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र देश के सामने रखा है बीजेपी के संकल्प पत्र में मोदी ने अगले पाँच वर्सों की गारंटी दी है हम गरीबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाएंगे ये मोदी की गारंटी है हम मुक्त बिजली के लिए कमदाम पर सोलर पैनल देंगे और बिजली बिल जीरो कर देंगे ये मोदी की गारंटी है बीजेपी सरकार आने वाले पूरे पाँच वर्स मुप्त राशन देती रहेगी ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे सत्तर वर्स से अधिक हर बुजूर को आयुष्मान भारत योजना के तहत मुप्त इलाज मिलेगा बंगाल में हमारी बेटियों का सामर्त बढ़ाने के लिए उन्हें आईटी सिख्षा स्वास्त रिटेल और टुरिजम जैसे सेक्टर्स की ट्रेनिंग दी जाएगी मकान पानी बिजली सिलंडर जैसी सुविदाएं देश के हर गरीब तक पहुँचाई जाएगी भाई और बेनों इन सभी फैसलों से मंगाल के गरीब दलीद आदिवासी और महिलाओं का कल्यान होगा इसलिए जब से मोदी का ये गरंटी काड आया है टी एमसी के लोग डबल बॉक लाए हुए है इन्हें लगता है कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की यूजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुँचने से रोक रहे थे गरीबों को पी एम आवास नहीं मिलने दे रहे थे हर गर जल का जो मिशन है उसको गाउं तक नहीं जाने दे रहे थे केंद्र मनरेगा का पैसा बेचती थी ये रोक कर बैठ जाते थे अब इन्हें लग रहा है अब तो मोदी ने हर गरीब तक यूजनाओं पहुचाने की गारंटी दी है अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाब मिल जाएगा गरीब आगे बढ़ जाएगा तो टी एमसी की दुकान ही बंद हो जाएगी और इसलिए ये लोग जूट और अफ़ा फैलाने पर उतर आए है लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है मोदीर गारंटी हो लो गारंटी पुर्ण होवार गारंटी साथियों हमारे बंगाल ने बालूर गाट ने देश को कितना कुछ दिया है यहां के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है बांगला देश युद्ध में युवा चुरका मुर्मु के बलिदानों को कौन भूल सकता है आज बीजेपी यहां आदिवासियों बलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है यह बीजेपी सरकारी है जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जन जातिय गवराव दिवस मनाने की शुरुवात की हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एक लव्य आवासिय विद्याले खोले है और यह बीजेपी है जिसने द्रवपदी मुर्मुजी को देश को पहली महिला आदिवासी राष्ठपती बनाया है दलितों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साब आमबेड कर से जुड़े पंचतिर्थों का विकास कर रही है लेकिन भाई औ बेनों दूसरी और टीमसी जैसी पार्टी है जो दलीत आदिवासी महिलाओं को अपना बंधग बना कर रखना चाहते हैं इसी बालूरगाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को जोइन किया था तो टीमसी के गुंडे वहाँ आधम के थे टीमसी के लोगों ने उन महिलाओं को घुटनों के बल बैटा कर माफी मांगने को मजबूर किया टीमसी को लगता है कि दलीत आदिवासी गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साब आमबेड करके लोगतंत्र में दलीत, वंचीत, आदिवासी टीमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे आदिवासी महिलाओं को घुटनों पर बैठाने वाली टीमसी ये पूरी की पूरी टीमसी जल्द ही गुटनों पर आ जाएगी साथियों लेप्ट और टीमसी की सरकारों ने बालूर गाड जैसे सीमावर्ती छेत्र जहां दलीद आदिवासी जादा है उन्हें जान बुचकर विकास से बन्चित रखा यहां इनों ने जीवन के लिए जरुरी सुविदाए नहीं पहुंचने दी इलाज के लिए अच्छे अस्पताल नहीं खुलने दिए रोजगार के अउसर नहीं पैदा होने दिए यहां के युवाओं को बड़ी संख्या में गड़ छोड़ कर जाना पड़ता है लेकिन बीचे दस वरसों में टीमसी के तमाम बिरोत के बावजोत बीजेपी ने बालुरगार्ट और बंगाल के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है भाजपा बालुरगार्ट स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन के रुपे विक्षिक कर रही है अभी जन्वरी में बाजपा एंडिये सरकार ने यहां से सियांजा को जोड़ने के लिए एक नई ट्रेन शुरू की है बटिंडा से मांदा तक चल रही ट्रेन को भी बालुरगार्ट से जोड़ दिया गया है केंद्र सरकार ने बालुरगार्ट एरपोर्ट के लिए भी बहुत प्रयास किया है लेकिन यहां की टीमसी सरकार की नियत ही नहीं है कि यहां एरपोर्ट बने भावियो और बैनों टीमसी के लाख भिरोध के बावजोध अगले पांच वर्षों में भाजपा सरकार बंगाल और बालुरगार्ट के विकास के लिए हर प्रयास करेगी यह मोदी की गारंटी है वंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों और अच्छे हाइवेच का राब इस पूरे ख्षेत्र को मिलेगा क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरा संकल्प है आपनार सपनों आमार संकल्प हो और भाईयो बेनों मैं आपको वादा करता हूँ आपके सपनों को पूरा कंडे के लिए मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और लिख लिजिए 24x7 24x7 और 2047 ये मोदी आपके लिए है साथियों दिनाजपुर्ख शेत्र के पिछले पन का बड़ा कारण यहां के किसानों और कारीगरों की उपेक्षा भी है गंगा रामपुर का हैंडलूम तांत यहां के कला कारोद्वारा बनाई गई लकड़ी की प्रतिमाओं की तारीफ हर जगव होती है यहां के किसान तो जूट उगाते हैं उससे देश की जरुदत पूरी होती है इतने दस्व को बार यह भाजपा सरकार है जिसने जूट किसानों और कला कारों की चिंता की है बाजपाने अठारा पारंपारिक ब्यवसायों जैसे कुमार, लोहार, तोकरी बनाने वाले, चताई बनाने वाले, ऐसे कारीगरों और हस्त सिल्पियों के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना शुरू की है इस पर 13,000 करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं ताकि उनकी प्रतिभा को पहचान मिले, उनका काम बड़े, उनकी आए बड़े हमारी ही सरकार ने बेंबू को गास की स्रेणी में डाला था